टेकनोलोजी इतनी एडवांस हो गई है कि हमें लगता हमें दुनिया के सभी रहसियों से पर्दा उठा लिया पर असल में ये दुनिया रहसियों से भरी हुई है और आज हम आपको ऐसे ही रहसियों के बारे में बताने वाला हैं जिसे कोई भी नहीं जानता विज्ञानन भी भूमिगत रहस्य इस धर्ती के नीचे क्या है कोई नहीं जानता हम लोगों को सिर्फ सर्फेस और थोड़ी सी गहराई में क्या है बस वही पता है विग्या। निको ने भी सोचा कि इस धर्ती के नीचे क्या क्या हो सकता है इसके लिए उन्होंने एक गड़ा बनाया जो करीब 12 किलोमीटर की थी और बस ये 12 किलोमीटर का गड़ा दुनिया का सबसे डिपेस्ट गड़ा है इस गड़े का नाम है कोला सुपरडिप बोर्हूल एल ये बोर्हूल रसिया में आज भी मौजूद है और ये बात जानकार आपको हिरानी होगी कि इस बोर्हूल को बनाने में करीब 26 साल लग गए इस बोर्हूल को 12 किलोमीटर खोदने के बाद तापमान इतना बढ़ गया ताकि इसके आरगे इसम काम करना इंपॉसिबल था विज्ञान बस अनुमान लगा सकता है कि इसके नीचे ये होगा पर असल में क्या है आज तक किसी को भी मालूम नहीं है ऐल 2014 में एक डिसकावरी हुई थी उसके हिसाब से अगर हम धरती के और भी अंदर जाए तो हमें पूरा समंदर मिलेगा जि ये भी एक बड़े रहस्य में से एक है इसके बारे में आपने कई थ्योरी पढ़ी होगी पर अंतु ये एक थ्योरी है क्ये कोई यकीन के साथ नहीं कह सकता कि चांद आखिर में बना कैसे है उनमें से कई थ्योरी हो बनी है जॉर्ज डार्विन ने एक थ्योरी निकाली थी और उन्होंने ये कहा था जब धर्ती नहीं थी तब कोई चांद नहीं हुआ करता था उस समय धर्ती की रफ्तार इतनी तेज थी कि धर्ती का कुछ हिस्सा स्पेस में चला गया एल गुरुत्वाकर्शन के कारण वो टुकड़े आपस में जुड़के एक औबजेक्ट बन ग करता है